नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल और इन्फो कानपुर में यह हमारे सामने एक्टिवा घड़ी हुई है अपग्रेड मॉडल हॉंडा ने फिर से एक्टिवा को अपग्रेड किया हुआ है आप देख सकते हैं दो कलर में एक डार्क ग्रे और ए इसमें क्या-क्या फीचर्स अलग से एक्ट्रा एड़ किये हुए है वो सारी चीजे मैं आपको बताऊंगा सबसे पहले मैं आपको दिखा देना चाहता हूं जो गाड़ी है आप नीचे से ऐसे आईए देखिए जो इन्होंने यह आप देख रहे हैं ब्लेक कलर का जो किक का पल्ला दिया हुआ है वो आपने अभी तक एच स्मार्ट जो आती थी उस पर देखा होगा और उसी पर इन्होंने इस ताप से निकाला हुआ है और जिस पर इन्होंने किक दी हुई है और यह देखिए एलोई वील सबसे पहला नमबर आता है अलोई वील का एक्टिवा के अलोई वील नहीं आते थे जब एच स्मार्ट आई है तो एच स्मार्ट में उन्होंने अलोई वील दिये थे बट अब क्या है कि अब यह देख सकते हैं चाबी भी लगी हुई है और इस पेसल एडिशन इसको नाम दिया हुआ है जिस पर इन्होंने यह देखिए जो यह ग्राफिक्स इन्होंने यह बलू गाड़ी में दिये हुए है अला कि फुरी जी गाड़ी गंदी है बट वील जो आप देख रहे हैं सेम है वील और जो फर्क किया है वील का किया हुआ है और इस टीकर्स इन्होंने इस पेसल एडिशन वाले लगाई हुए है यह देखि यह पैनल पर ग्राफिक्स इस पेसल एडिशन के दिये हुए है यह आप देख सकते है इस पेसल एडिशन यह पिये हुआ है तो आप देखिए इसका जो मॉडल आता है वह एलीडी पर ही मिलेगा आपको LED के लावा हैलोजन नहीं मिलेगा तो जो उन्होंने चेंजमेंट किये हुए है वो अलाइवील है अलाइवील में यदि आपको कस्टुमर को चाहिए अगर अलाइवील वो चाहरा है लेना तो वो अलाइवील भी ले सकता है जिस पे चावी ये देखिए वेरियंट जो है चावी का चावी वेरियंट पे अब रिमोट की जरूरत नहीं है आपकी जो नॉर्मल एक्टिवा रहती थी उसी बेस पे इन्होंने देखिए चावी दी हुई है और वील जो है अलाइवील कर रखी है तो गाड़ी में जो है इस किकर्स थोड़े से चेंज किये हैं और वील में इन्होंने नॉर्मल वील की जगा अलाइवील दिया हुआ है किक दी हुई है गाड़ी में और गाड़ी में कोई भी ऐसा चेंज नहीं किया है कि अधर कोई चीज गाड़ी में कोई भी फर्क नहीं किया है LED लाइट के साथ में आपको यह मिलेगी कलर भी दोनों ही अच्छे निकाले हैं और इस्टिकर के साथ में और भी देखने में सुन्दर लग रही गाली तो गाली के विजह में यदि आपको कोई जानकारी चाहिए इस्पेसल एडिसन के बारे में तो आप कमेंट्स में जरूर कमेंट कर सकते हैं और यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो उसको लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा थैंक्यू